इस वक्त की बड़ी खबर है, haryana की हार पर कांग्रेस की समीक्षा बैठक चल रही है। बैठक में Rahul Gandhi ने बड़ा बयान दिया है। सूत्र ये बता रहे कि Rahul Gandhi ने कहा है कि नेताओं ने अपने हित को ऊपर रख दिया, पार्टी के हित को नीचे रखा गया है और ये एक बड़ी वजह है haryana में जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी हार गई। Rahul Gandhi ने हालांकि किसी का नाम नहीं लिया, लेकिन ये जानकारी मिल रही है कि जल्द ही कांग्रेस में एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनाई जाएगी जो haryana में हार की वजहों की तलाशेगी, चाहे वो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का मामला रहा हो या फिर किन नेताओं ने अपने हित को ऊपर रखा, किसने पार्टी के हित को नीचे कर दिया और इसके अलावा क्या वजह रही, इन सभी वजहों को तलाशेगी कांग्रेस की फैक्ट फाइंडिंग कमेटी। बहुत जल्द इसका गठन हो सकता है। इस वक्त की बड़ी खबर है, haryana की हार पर कांग्रेस की समीक्षा बैठक चल रही है। बैठक में Rahul Gandhi ने बड़ा बयान दिया है। सूत्र ये बता रहे कि Rahul Gandhi ने कहा है कि नेताओं ने अपने हित को ऊपर रख दिया, पार्टी के हित को नीचे रखा गया है और ये एक बड़ी वजह है haryana में जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी हार गई। Rahul Gandhi ने हालांकि किसी का नाम नहीं लिया, लेकिन ये जानकारी मिल रही है कि जल्द ही कांग्रेस में एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनाई जाएगी जो haryana में हार की वजहों की तलाशेगी, चाहे वो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का मामला रहा हो या फिर किन नेताओं ने अपने हित को ऊपर रखा, किसने पार्टी के हित को नीचे कर दिया और इसके अलावा क्या वजह रही, इन सभी वजहों को तलाशेगी कांग्रेस की फैक्ट फाइंडिंग कमेटी। बहुत जल्द इसका गठन हो सकता है।